परसों जो एक नाबालिग बच्ची के साथ अलवर में गैंगरेप किया गया और डॉक्टर उसको निर्भया टू मानते हैं, इतनी दरिंदगी से इन दरिंदों ने उस बच्ची के ऊपर अत्याचार किया, लेकिन अभी तक राजस्थान की पुलिस मौन धारे हुए है और उन दरिंदों को पकड़ नहीं पा रही। मैंने कल उनके परिवार के लोगों से, पिताजी से बात की, जिनको मिलने के लिए मैं आज जयपुर जा रहा हूं। मुझे बहुत दुख और खेद के साथ कहना पड़ रहा है, या तो वो बच्ची हम माइनॉरिटी में हैं इसलिए प्रियंका गांधी चुप हैं, या उनको हमसे नफरत है इसलिए वो चुप हैं। गांधी परिवार आज चुप क्यों है? मैं चरणजीत चन्नी जी से भी आग्रह करना चाहता हूं, मुख्यमंत्री Punjab जी से भी, आप क्यों चुप हैं? आपको चुप्पी तोड़नी चाहिए। बेइंसाफी हुई है, इतनी बड़ी बेइंसाफी जिसके लिए उनके माता पिता के साथ आज हम लोगों को सबको खड़ा होना चाहिए, उस पर बच्ची को इंसाफ मिल सके उसकी लड़ाई लड़नी चाहिए। लेकिन कांग्रेस चुप रह सकती है, प्रियंका चुप रह सकती है, चन्नी चुप रह सकता है, लेकिन हम चुप नहीं रहेंगे। हम उसके मां बाप को विश्वास दिलाते हैं, हम इस लड़ाई को लड़ेंगे और आपको इंसाफ दिलाकर छोड़ेंगे। आज हम उनको जयपुर जाकर मिलेंगे और कल अलवर में, और ऐसे हालात बनाएंगे कि सरकार को मजबूर कर देंगे उन दरिंदों को पकड़ने के लिए।